तो दोस्तों IDBI bank से निकली है वैकेंसी। तो वैकेंसी यहाँ पर लगभग यहाँ पर हज़ार वैकेंसी निकले। तो हज़ार वैकेंसी में से हर कैटेगरी के लिए अलग अलग वैकेंसीज है। जैसे आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर कि ओबीसी के लिए 231 वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस के लिए 100 वैकेंसी है। अगर हम नेक्स्ट बात करें यहाँ पर लास्ट डेट क्या होगी, तो लास्ट डेट यहाँ पर नवंबर 16 जो है ये लास्ट डेट हो गया एप्लीकेशन की। ओके, नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पर जो टेस्ट है that is online, ये टेस्ट होने वाला है, जो एग्जाम होगा और एग्जाम के थ्रू आप यहाँ पर IDBI bank में आपका सिलेक्शन होगा। तो अब यहाँ पर देखेंगे नेक्स्ट है हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अगर आप एलिजिबल हो या नहीं आपको वो देखना, तो यहाँ पर आपकी जो एज होनी चाहिए वो मिनिमम 20 से 25 के रेंज में आपकी एज होनी चाहिए और आप ग्रेजुएट होने चाहिए। ओके, तो जो भी लोग ग्रेजुएट है वो सारे लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और अगर मैं यहाँ पर कहूँ कंप्यूटर की भी आपको थोड़ी बहुत नॉलेज, मतलब आपकी M S C I T होनी चाहिए, लगभग आप सभी के पास अभी या सभी को अभी कंप्यूटर वगैरह आता ही है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अभी यहाँ पर सैलरी के बारे में, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो सैलरी यहाँ पर होने वाली है उनतीस हज़ार से लेकर इकतीस हज़ार तक। ओके, तो ट्वेंटी आपको यहाँ पर अच्छी खासी एक सैलरी मिलने वाली है। अब यहाँ पर बात करेंगे ये जो वैकेंसी है ये कॉन्ट्रैक्ट बेस है परमानेंट बेस है, तो ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेस है, प्योरली कॉन्ट्रैक्चुअल है नेचर, सीधा सीधा लिखा गया है यहाँ पर। तो यहाँ पर नेक्स्ट है हमारा कुछ भी आपको कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस है, इसलिए वजह से आपको पीएफ वगैरह जो है नहीं मिलेगा। मिलेगा वो मिलेगा जो अंडर the bank में, यहाँ पर सीधा लिखा appointment will be cover under the IDBI bank new pension scheme जो है IDBI bank की, उस स्कीम के अंदर आप आओगे। आपको कोई भी ऐसा, यस, आप परमानेंट एम्प्लॉय नहीं हो तो आपको कुछ भी यस ग्रेजुएटी टाइप कुछ भी नहीं मिलने वाला। ओके, तो आप यहाँ पर परमानेंट परमानेंट भी लग सकते हो। यहाँ पर जो आपका कॉन्ट्रैक्ट पीरियड रहेगा वो अराउंड टू ईयर का रहेगा। तो अगर आप टू ईयर यहाँ पर सक्सेसफुली कंप्लीट करते हो उसके बाद में आपको एक जूनियर असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट मिलेगी जो कि ग्रेड ओ है जिसका। ओके, और आपकी जो सैलरी रहेगी वो वहाँ पर सिक्स पॉइंट वन मतलब सिक्स लाख लेकर साढ़े छः लाख तक आपका पैकेज रहेगा। ओके, और सिटी जो है ये ऑल ओवर इंडिया में जो ये अभी वैकेंसी है ऑल ओवर इंडिया है, तो कहीं से भी आप अप्लाई कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पर जो ऑनलाइन एग्जाम है, तो ऑनलाइन एग्जाम में कौन से टॉपिक्स रहेंगे या क्या इसका सिलेबस रहेगा। तो सिलेबस के बारे में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर है logical reasoning, data analysis, okay, interpretation, इसके 60 क्वेश्चन आएंगे और जो मार्क्स रहेंगे और टाइमिंग जो रहेगा जो 40 मिनट रहेगा। नेक्स्ट है इंग्लिश लैंग्वेज रहेगा, quantitative aptitude, general awareness, next है बैंकिंग, कंप्यूटर्स, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे 60। तो ऐसे टोटल अगर हम देखें 60 प्लस 60 प्लस 40 प्लस 40, तो यहाँ पर 200 क्वेश्चन रहेंगे और, और टाइम जो रहेगा वो 120 मिनट, मतलब दो घंटे आपको टाइम मिलेगा। ओके, नेक्स्ट है सिलेक्शन बेसिस, वही जिसके ज़्यादा मार्क्स आएंगे या जो भी कट ऑफ रहेगा उसके अकॉर्डिंगली आपको यस आपका सिलेक्शन होगा। और यहाँ पर अगर नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो आपका वन फोर्थ रहेगा, मतलब अगर का एक क्वेश्चन अगर आपका गलत होता है तो जीरो पॉइंट टू फोर जो है आपका मार्क्स कटेगा। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखेंगे अभी अबाउट द एज रिलैक्सेशन की अगर बात करो तो आप यहाँ पर देख सकते हो डिफरेंट कास्ट के लिए डिफरेंट एज रिलैक्सेशन है, किसी को फाइव ईयर किसी को टू ईयर्स। ओके, बाकी अब फॉर्म कैसे फिल करना, अगर मैं इसकी बात करूँ तो फॉर्म फिल करने के लिए पूरी तरीके से ऑनलाइन है, आपको इनकी वेबसाइट पे चले जाना है। ओके, यहाँ पर देख सकते हो W W dot I D B I bank dot in, इसके ऊपर चले जाना है और यहाँ पर आपको करियर्स में जाना है और वहाँ पे आपको ये जो यस ये जो आपको पोस्ट वैकेंसी निकले ये आपको वहाँ पर मिल जाएगा। और पीडीएफ भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसकी वजह से आप वहाँ से भी जा सकते हो और लिंक भी आपको मैं दे दूंगा। ओके, अब जो भी बाकी नी-, नीचे डिटेल गई है, कैसा आपको फॉर्म भरना है, फ़ोटो की साइज़ क्या रहेगी वगैरह सारी चीज़ें दी गई है, तो वो आप बाद में पढ़ सकते हो और फॉर्म फिल कर सकते हो। नेक्स्ट जो है, अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट्स में बता सकते हो और ऐसे ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।